Hello, Good Morning, Student for Class 7. This is your first lecture of 14th chapter of English Grammar. पेटा, आपका चापका चाप्टर ने में Prepositions. ठीक है? पेटा, सबसे पहले हम बात करेंगे जो prepositions होते हैं, वो होते क्या हैं? A provision is a word you express before a noun and pronoun. जो वो बैसे words होते हैं, जिनको हम यूज करते हैं, noun या pronoun से पहले. To show the relation in which the person or thing denote why the noun pronoun stands with something else. और जो relation पै करता है, एक person का noun या हमारे pronoun से. ओके, देखिए. The notebook is on the table. Notebook कहा है? Table पह रहा है. अप डेटा जैसे हमारा on, in, into, of, to, यह सभी हमारी क्या आते हैं? Prepositions होते. ओके, first of all आप हमारा आता है, prepositions of place, position or direction. तो किस तरीक से यूज़ करते हैं? Place, position or direction. यह तो हमारे place हो गए. देखिए. It is used in place in small town. जैसे कि he lives at work. बदली है. इस तरीक से. My cousin lives in Delhi. जब हम एट का यूज़ करते हैं, तब वो हमारा होता है prepositions of place. अब next हमारा बिटा क्या होता है? देखिए, इसमें और भी बहुत सी चीज़ें आती हैं. इसमें देखो आती है. इन, इन डिनोर रेस्ट बिदिन, इन टू. The place are in the hospital. मतलब जब वो hospital में तभी तो place है. He ran into the room, into the river. ओके? फिर हमारा between आ जाता है. और among आ जाता है. The mother divided the suite between his two sons. मतलब मतलब आ ने among आता है, beach के लिए. Across भी हमारा आ जाता है. Against भी हमारा आ जाता है. Around भी हमारा आ जाता है. V-side हमारा आ जाता है. Why हमारा आ जाता है. यह सब भी हमारे किस में आते हैं? preposition of place में यह सभी चीज़ें हमारी आती है. ठीके, अब हमारा क्या आता है, बिटा, दीखें. down आता है, throw आता है, near आता है. ठीके, अब next हमारा आता है, preposition of time. टाइम में क्या आता है? 8, in, on, during, while, for, since, until, before, after. ठीके, अब 8, in, on. I shall be 8. Okay, 8, 6 p.m. On Sunday, in the morning. और हमारा within, within भी हमारा किस में आता है? time, till और until, ये भी हमारा किस में आता है? since, for, from, before, after. ये सभी जीजें, बेटा, हमारी किस में आती है? during, through, ये सभी जीजें, किस में आती है? हमारी preposition of time. अब ये हमारा बेटा, preposition of manner, as in, or instruments. इसमें वे आता है, why? देखे, the dog was killed by the MCD. ठीक है? इसमें हमारे आ गए manner, instrument. the heart was destroyed by fire. मतलब, आग के से नस्ट हो गई, fire से नस्ट हो गई. ओके? तो ये सभी जीजों को, अब बेटा, turn your page. page number 94 पे आप देखिए. हमने आपको क्या बताया है? इसमें, reasons of purpose आते हैं. जैसे, गांदी जी fought for freedom. गांदी जी किसके लिए लड़े थे? अजादी के लिए. ठीक है? the baby suffered of chicken pox. बेबी किससे सफर कर रहा है? chicken pox है. तो इसमें कहीं नहीं कहीं नहीं केस हा रहा है ना? case है, reason है, purpose है. तो ये सारी चीज़े हैं. ठीक है? तो बेटा, हमने आपको क्या बताया था? चाहें, आपका active passive voice हो, चाहें, direct indirect हो, या फिर बेटा, आपका prepositions हो. लेकिन इनको आपको करने से पहले, इसनके जो rules है, आपको उनको follow करना होगा. उसी के इन rules को आपको अच्छे से याद करना है. फिर उसके बाद आप क्या करेंगे? फिल इन दी ब्लैक्स with the appropriate prepositions यहाँ पर prepositions फिल करेंगे. और उसके बाद बेटा क्या करेंगे? चूज़ दा appropriate prepositions and fill in the blanks. इसमें आपको दे रखी, वो prepositions आप फिल करेंगे. ओके? थैंक्यू, ग्लास.